एक नुस्खा जो बालों को लंबा और घना करने के लिए जादू की तरह काम करता है आपके बाल इंडिया के बालों की तरह लंबे और घने होंगे आपके बाल बिना रुके बढ़ेंगे सिर्फ धनिये और प्यास से हमें धनिया का एक गुच्छा चाहिए धनिये को छोटे छोटे तुकडों में काक लें धनिया बालों को कंडीशन करता है और कोलेजन के उत्पादन में सुधार करता है जो बालों की ग्रोथ के लिए जरूरी है ये रक्त परिसंचरण में सुधार करता है इस प्रकार बालों के विकास को बढ़ावा देता है यहां तक ये बालों को धूप से होने वाले नुकसान से भी बचाता है अब हमें दूसरी चीज चाहिए मेथी मेथी को छोटे छोटे तुकड़ों में काट लीजिए मेथी बालों के विकास के लिए अच्छी होती है ये स्वस्थ स्कैल्प के लिए अच्छा है ये एक बेहतरीन हेयर कंडीशनर है ये डेंडरफ से लड़ता है एक प्यास ले और उसका छिलका उतार ले प्यास बालों को घना करता है और बालों के विकास को उत्तेजित करता है प्यास को छोटे छोटे तुकड़ों में काट ली प्यास गंजेपन का इलाज करता है और बालों के रूम को पोशन देता है गंजापन और खोपड़ी की सूजन का इलाज करता है हमें लहसुन चाहिए लहसुन को छील ले लहसुन को छोटे छोटे टुकड़ों में कात ले लहसुन बालों को जड़ने से रोकता है और स्कैल्प को स्वस्थ रखता है कटे हुए धनिये और मेथी को ग्राइंडर में डाले अब ग्राइंडर में कटा हुआ प्याज और लहसुन डाले एक छोटा कप नारियल का तेल डाले आप नारियल के तेल की जगह सरसों का तेल भी डाल सकते हैं नारियल का तेल बालों को जड़ने से रोकता है और उन्हें स्वस्थ रखता है फिर सामगरी को अच्छे से पीस ले मिश्रंग को कड़ाई में डाले फिर दूसरा कप नारियल का तेल या सरसों का तेल डाले मिश्रंग को चूली पर पकाए मिश्रंग को थंडा होने के लिए रख दें फिर इस मिश्रंग को कपड़े से छान ले आप विटामिन ई तेल की कुछ बून्दे भी मिला सकते हैं विटामिन ई तेल बालों के जड़ने का इलाज करता है और बालों को तूटने से रोखता है मिश्रंग को एक छोटे जार में रख लें अज़ करता हैं इसका उप्योग करने से पहले इसे गर्म पानी में रखें मिश्रन को गर्म करने के लिए नुस्खा कैसे लागू करें? मिश्रन को स्केल्प पर लगाए अपनी उंगलियों से स्केल्प की मसाज करें अपने बालों को शावर कैप या प्लास्टिक रेप से धख ले इसे एक घंटे के लिए अपने बालों पर लगा रहने दे फिर बालों को शैंपू से धोले सब्ताह में दो बार नुस्खा का प्रयोग करें इस नुस्खे को आप लंबे समय तक सुखी जगा पर रख सकते हैं देखने के लिए धन्यवाद देखने के लिए आप लेगा रहा हैं झालों को शैवाद झालों को शैवाद